class 10th physics में चैप्टर तीसरा हमारा है मानव नेत्र वायुमंडलीय अपवर्तन वर्ण विक्षेपण। इसके laghu uttariy prashn को हल करेंगे, जिसमें पहला सवाल देखिए क्या है, आँख की समंजन क्षमता अकोमोडेशन का क्या तात्पर्य है। यानी यूँ कहें कि समंजन क्षमता की आपको परिभाषा करनी है, किसे कहा जाता है। आइए करते हैं। देखिए समंजन क्षमता जो है इसकी परिभाषा हम ऐसे लिखेंगे, आँख द्वारा अपने सिलियरी पेशियों के तनाव को घटा बढ़ाकर, अपने लेंस की फोकस को बढ़ाकर, ठीक है, यानी बदल कर, कम करके, ज़्यादा करके, यानी दूर या निकट करने को साफ-साफ देखने की क्षमता को समंजन क्षमता अकोमोडेशन कहते हैं। समझ में आ गया? तो ये आपकी परिभाषा हो गई। दूसरा सवाल देखिए, नेत्र में, मानव नेत्र में इसमें जाने वाली प्रकाश की मात्रा किस प्रकार नियंत्रित होती है? ये आइरिस द्वारा नियंत्रित होती है, जिसमें पुतली का भी योगदान होता है। यानी यूँ कहें कि पुतली और आइरिस दोनों मिलकर ये प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती हैं। तो इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे? तो देखिए इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे, परितारिका या आइरिस की सहायता से आँख के लेंस से होकर जाने वाली प्रकाश के परिमाण यानी उसकी मात्रा को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। अंधेरे में परितारिका के बीच क्या होता है, एक छेद होता है, अभिमुख होता है, जिसे पुतली कहते हैं। स्वयं फैल जाती है, ठीक है, और तेज रोशनी में ये सिकुड़ जाती है। तो ये परितारिका और पुतली ये दोनों का योगदान होता है प्रकाश की मात्रा को कम या ज़्यादा करने में। तो यहाँ से यहाँ तक आपका आंसर कर लेना है ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तीसरा सवाल देखिए, निकट दृष्टि दोष यानी निकट दृष्टिता क्या है, यानी मायोपिया क्या है, इसे दूर करने के लिए, उपचार करने के लिए हम किस लेंस का प्रयोग करते हैं। काफ़ी सिंपल सवाल है ये। तो देखिए आपको आंसर कैसे लिखना है। मायोपिया की परिभाषा आपको लिखना है, मायोपिया यानी निकट दृष्टि दोष ये एक नेत्र दोष है, नेत्र की बीमारी है, ठीक है, ये बातें लिखनी है। और उसके बाद थोड़े से आपको ये भी लिख लेना है, आपको लिखनी है कि इसमें व्यक्ति, पीड़ित व्यक्ति दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता। ये तो क्लियर हो गया कि मायोपिया क्या है। अब हमें उपचार बताना है। तो उपचार आपको ये लिखना है, इस दोष से पीड़ित यानी मायोपिया को, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए हम अवतल लेंस यानी अपसारी अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो इसमें होता क्या है, देखिए इसमें जो प्रतिबिंब की आती प्रकाश किरणें हैं ये रेटिना से पहले बन जाती हैं, ठीक है, इसे ये दूर कर दिया गया अवतल लेंस का प्रयोग करके, तो ये रेटिना पर भी बन गया। सवाल, यदि हम तीव्र प्रकाश से ज़्यादा प्रकाश से कम प्रकाश वाले अंधेरे कमरे में जाएं तो वस्तुओं को देखने में कुछ समय लगता है, क्यों, इसका कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण है आइरिस यानी परितारिका के बीच में जो छिद्र होता है यानी जो पुतली होती है वो अधिक प्रकाश जब होता है तो वो क्या हो जाती है, तो तेज रोशनी में पुतली जो है वो सिकुड़ जाती है और अंधेरे में जाने पर वो फैलने लगती है। तो पहले से सिकुड़ी हुई है तेज रोशनी में, जब हम अंधेरे में जाते हैं तो उसे फैलने में समय लगता है, तो इसी कारण कुछ समय लग जाता है। तो ये पूरा आपको आंसर लिख लेना है ताकि अच्छे से एक्सप्लेन हो जाए। इसके बाद देखिए पांचवा सवाल क्या है, अन्य नेत्र 25 सेंटीमीटर रखी वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाते, इसका कारण क्या है? नेत्र नेत्र के सिलियरी पेशियाँ उतनी नहीं खींच पाती जितनी 25 सेंटीमीटर से नज़दीक रखी वस्तु को स्पष्ट दिखने के लिए आवश्यक है। यानी इससे अगर कम रखा जाए, कम रखे तो वो नहीं देख पाएंगे, कम से कम 25 सेंटीमीटर होना चाहिए। इसका मुख्य कारण है सिलियरी पेशियाँ ज़्यादा नहीं खींच पाती, इसका कारण यही हो गया। तो ये आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए छः नंबर सवाल क्या है, दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार का होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, आइए इसका आंसर करते हैं। तो देखिए हम इसका आंसर ये दोनों पॉइंट जो है वो हम लिखेंगे, ये पहला और ये दूसरा। नेत्र से बहुत दूर स्थित या निकट स्थित वस्तुओं को स्पष्ट प्रतिबिंब रेटिना पर बनाने की क्षमता जब नेत्र खो देता है तो ऐसी अवस्था को हम क्या कहते हैं, डिफेक्ट ऑफ विजन यानी दृष्टि दोष कहते हैं। ये परिभाषा हो गई। और कितने प्रकार के होते हैं ये भी बताना है। तो तीन प्रकार के होते हैं, निकट दृष्टि दोष मायोपिया, इसके बाद देखिए दूसरा क्या है, दूर दृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया, और तीसरा क्या है, जरा दूरदर्शिता प्रेसबायोपिया। तो ये तीनों के नाम भी हो गए, समझ में आ गया। ये और ये, ये दोनों लिख लेना है आपको। सात नंबर सवाल देखिए, नेत्र के दो मुख्य दोषों के नाम हमें लिखना है, इसके उपचार के लिए हमें किस लेंस का प्रयोग करते हैं वो भी बताना है। नेत्र के दोष देखिए हमें दो ही बताना है, हालांकि तीन होते हैं। पहला है निकट दृष्टि दोष मायोपिया, दूसरा है दूर दृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया। दो हो गया। तो उपचार हम लिखेंगे, निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग होगा, वहीं दूर की बात की जाए इसे दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग होगा। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, निकट दृष्टि दोष में जो प्रतिबिंब है वो रेटिना से पहले बन जाता है और दूर में रेटिना के बाद बन जाता है, इसी कारण इन दोनों का प्रयोग होता है। समझ में आ गया, तो आपका आंसर हो गया। इसके बाद आठवां सवाल देखिए, दूरदर्शिता यानी दूरदृष्टि दोष नामक दोष को निवारण हेतु प्रयुक्त लेंस को दिखाते हुए किरण आरेख खींचना है। हमें यहाँ पे ध्यान देना है, लेंस को दिखाते हुए यानी ठीक करते हुए उस दोष को किरण आरेख में हमें दिखाना है। कौन? दूरदृष्टि दोष को। तो यहाँ पे समझिए, दूरदृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है कि ये जो वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो रेटिना के बाद बनता है। ये हो गई रेटिना, ये इमेज बना, उसका किरण आरेख बाद में बना। तो इसका उपचार हमें ये बताना है। देखिए उत्तल लेंस यहाँ पे लगा दिया गया तो प्रतिबिंब रेटिना पर ही बन गया। समझ में आ गया। तो हमें ये दोष नहीं बताना है, ये दोष वाला, हमें उपचार वाला बताना है। ठीक है, उत्तल लेंस के साथ वाला। तो ये इमेज आपको बना लेना है, ये सी नंबर, ये पूरा समझ में आ गया।
इसके बाद नौ नंबर देखिए, वर्ण विक्षेपण और वर्ण क्रम स्पेक्ट्रम क्या है, यानी दोनों की परिभाषा हमें करनी है। आइए करते हैं। तो सबसे पहले वर्ण विक्षेपण हम लिखेंगे। देखिए, श्वेत प्रकाश के अपने विभिन्न अवयवों में विभाजन होने को प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। ये क्यों होता है? क्योंकि प्रत्येक प्रकाश का अलग तरंग दैर्ध्य होता है, उसका विचलन अलग-अलग होता है, इसी कारण वो एक ना होकर वो अलग-अलग रंगों में पट्टी में विभाजित हो जाते हैं अपने गुणों के कारण, उनके अलग तरंग दैर्ध्य के कारण, उनकी विचलन क्षमता के कारण। बस आपको परिभाषा लिखनी है, ये परिभाषा हो गई। अब स्पेक्ट्रम क्या है वो भी बताना है, तो हम यहाँ से लिखेंगे श्वेत प्रकाश को रंगीन पट्टी, ठीक है, रंगीन प्रकाश की पट्टी को स्पेक्ट्रम कहा जाता है, वर्णपट कहा कहा जाता है। ये आपको ये सारे लिख लेने हैं, दोनों पॉइंट हो गए। तो यहाँ पे समझिए, सूर्य का प्रकाश श्वेत होता है, सात रंगों का बना होता है, ये सात रंगों में विभक्त हो गया। ये पूरी परिघटना कहलाती है वर्ण विक्षेपण, और इसे कहा जाता है, ये जो सात रंगों में बढ़ जाता है इसे स्पेक्ट्रम कहा जाता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। इसके बाद देखिए दसवां सवाल, तारे क्यों टिमटिमाते हैं समझाना है, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है ये। इसका हमें कारण बताना है, तारे आखिर क्यों टिमटिमाते हैं, ब्लिंक करते हैं। तो देखिए तारों की जो टिमटिमाने की जो परिघटना है, हम इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक कर लेंगे। इसमें होता क्या है, तारे जो होते हैं वो प्रकाश के बिंदु स्रोत के तौर पे कार्य करते हैं। जब नेत्र पर पहुँचते हैं तो बीच में जो माध्यम होता है उसमें क्या होता है, सघन और विरल होता है। विरल माध्यम का अपवर्तनांक कम होता है, सघन का ज़्यादा होता है। जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रकाश आएंगी तो क्या होंगी, अविलंब की ओर मुड़ जाएंगी, और सघन से विरल में जाएंगी, अविलंब की ओर दूर हटेंगी। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं। यहाँ पे देखिए नेत्र है और ये प्रकाश का बिंदु स्रोत है, ज़्यादा प्रकाश नहीं है, ठीक है। ये काफ़ी हम और ये जो तारे हैं पृथ्वी से काफ़ी दूर होते हैं, इसीलिए इनसे कम प्रकाश आता है। तो ये जो बीच में जो माध्यम है ये सघन और विरल हो जाता है अपवर्तनांक कम होने के कारण। तो देखिए, तो ये क्या है, यहाँ पे कौन सा माध्यम है, विरल माध्यम से सघन में ये अविलंब की ओर मुड़ गई, फिर अविलंब से दूर भागी, अविलंब की मुड़ सीधे नहीं आती बल्कि टेढ़े मेढ़े घूमते हुए प्रतीत होता है, इसलिए हमें लगता है कि तारे टिमटिमाते हैं। समझ में आ गया। तो ये पूरी आपको परिघटना यानी लाइन लिख लेनी है यहाँ तक। इसके बाद ग्यारह देखिए, चंद्रमा एवं ग्रह टिमटिमाते प्रतीत नहीं होते क्यों? तो तारे तो टिमटिमाते हैं लेकिन चंद्रमा एवं ग्रह नहीं टिमटिमाते, क्योंकि जो तारे होते हैं वो बिंदु स्रोत होते हैं, लेकिन चंद्रमा जो होता है प्रकाश का पूर्ण स्रोत होता है। और एक दूसरा कारण है, ये पृथ्वी के काफ़ी नज़दीक है, ठीक है। और इसमें से देखिए एक तो प्रकाश के जो बिंदु हैं अगर विचलित भी हो जाएं, इसमें से एक भी टेढ़े मेढ़े हो जाए तो हमको प्रतीत नहीं होंगे, क्योंकि ये ज़्यादा मात्रा में प्रकाश है। समझ में आ गया। तो इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे, चंद्रमा का प्रकाश, चंद्रमा नहीं टिमटिमाते, चंद्रमा और ग्रह, इसका मुख्य कारण है कि चंद्रमा जो है लिखना है कि तारे बिंदु स्रोत है, प्रकाश के बिंदु स्रोत हैं, चंद्रमा प्रकाश का पूर्ण स्रोत है और ये चंद्रमा पृथ्वी के नज़दीक भी है, ठीक है, विस्तृत पिंड है। इसलिए चंद्रमा या ग्रह आदि किरणों के वायुमंडलीय घट बढ़ के कारण थोड़ा विचलन मालूम नहीं पड़ता, इसी कारण, ठीक है, समझ में आ गया। बारह नंबर देखिए, सूर्योदय, जब सूर्य उगता है और सूर्य में उस समय सूर्य रक्ताभ लाल प्रतीत होता है और शाम में भी होता है, सुबह और शाम लाल प्रतीत होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसका कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण है सुबह और शाम में सूर्य और पृथ्वी की दूरी काफ़ी ज़्यादा होती है, सभी वर्ण जो है विचलित हो जाते हैं, लेकिन लाल रंग का विचलन काफ़ी कम होता है, इसलिए वही दिखाई पड़ता है, ठीक है। और दोपहर में सूर्य सफ़ेद दिखाई पड़ता है, किसी का विचलन नहीं होता। इसका मुख्य कारण यहाँ से हम लिखेंगे यहाँ तक, समझ में आ गया। तेरह नंबर देखिए, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीले की अपेक्षा काला क्यों दिखाई पड़ता है? क्योंकि अंतरिक्ष में वायुमंडल नहीं है। तो इसका आंसर हम यहाँ से लिखेंगे। देखिए, अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला प्रतीत होता है क्योंकि वहाँ वायुमंडल नहीं है, इसका प्रकीर्णन नहीं होता है। समझ में आ गया, बस ये इसका आंसर हो गया। चौदह नंबर देखिए, इंद्रधनुष की व्याख्या करें। इंद्रधनुष क्या है, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण से आप क्या समझते हैं? आइए, इसमें दो प्रश्न हैं। तो बारिश के कुछ समय बाद देखिए इंद्रधनुष बनता है, तो ये इसकी परिभाषा हो गई। और वर्ण विक्षेपण क्या है वो भी हमें बताना है। तो वर्ण विक्षेपण श्वेत प्रकाश के विभिन्न रंगों में बढ़ जाना वर्ण विक्षेपण कहलाता है। तो ये बस हो गया दोनों का आंसर। इसके बाद तेरह नंबर सवाल देखिए, रेलवे के सिग्नल का लाल रंग का ही क्यों प्रयोग होता है? क्योंकि लाल रंग वर्ण का विचलन कम होता है, तरंगदैर्ध्य अधिक होता है, जिसके कारण वो काफ़ी दूर तक देखने पर भी विचलित नहीं होता, वो बना रहता है, अर्थात दिखाई पड़ता है, ठीक है। अर्थात हम ऐसे भी कह सकते हैं कम प्रकीर्णित होता है। ये आपका आंसर हो गया। सोलह नंबर सवाल देखिए, जब श्वेत प्रकाश एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो उसके अवयव किसी सफ़ेद पर्दे या दीवार पर भिन्न भिन्न स्थानों पर दिखाई पड़ते हैं, क्यों? इसका हम कारण लिखेंगे। श्वेत प्रकाश सात रंगों का मिश्रण है, अगर और प्रत्येक रंगों का तरंगदैर्ध्य अलग अलग होता है, परिणाम स्वरूप विभिन्न रंगों का प्रिज्म से विचलन अलग अलग होता है, इसी कारण उसके अवयव भिन्न भिन्न दिखाई पड़ते हैं। समझ में आ गया। सत्रह देखिए, सेशन का आखिरी सवाल, वर्ण प्रकाश का वर्ण विक्षेपण क्या है, स्पेक्ट्रम कैसे बनता है? तो सबसे पहले वर्ण विक्षेपण की हम परिभाषा लिखेंगे। हम ये लिखेंगे, श्वेत प्रकाश के विभिन्न रंगों में विभक्त होने की घटना प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है। समझ में आ गया, ये रहा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण।
अब यहाँ पे देखिए स्पेक्ट्रम कैसे बनता है। जो श्वेत प्रकाश जो है सात रंगों में यहाँ तो बट गया, ये कैसे बनता है? ये सात रंग ये जहाँ पे ये क्यों बनते हैं रंगीन पट्टी, वो कारण बताना है हमें। तो देखिए रंगीन पट्टी यानी स्पेक्ट्रम की उत्पत्ति के कारण आखिर क्यों बनते हैं, तो इसका आंसर हम काफ़ी अच्छे से हम ऐसे लिखेंगे। देखिए यहाँ पर स्पेक्ट्रम बनने के कारण श्वेत प्रकाश सात रंगों का मिश्रण है और प्रत्येक रंग का अपना तरंगदैर्ध्य और विचलन गुण होता है। जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म से गुजरती है तो ये अपने गुणों यानी विचलन और तरंगदैर्ध्य के कारण स्पेक्ट्रम यानी रंगीन पट्टी में विभक्त हो जाते हैं। इसी कारण स्पेक्ट्रम बन जाता है। समझ में आ गया? तो इस तरीके से हमारा सेशन समाप्त हुआ। धन्यवाद।